आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल मेथी का ऐसा सीक्रेट कि शायद आप इसे कभी ना बनाए होंगे, ना जाने होंगे। और इस तरीके से अगर मेथी मेथी की ये रेसिपी आप बनाएँगे तो सच में इसका टेस्ट इतना अलग होगा, इतना क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही इसका अलग टेस्ट आएगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं मेथी की ये जो रेसिपी बनाएँगे और इसकी चटनी बनाएँगे, किस तरीके से बनाएँगे कि कितना स्वादिष्ट और चटपटा तीखा ये बनेगा कि सच में अगर आप एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाएँगे। तो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अल्पना, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो आज मैं फ्रेंड्स आपके लिए लाई हूँ मेथी की एक अलग तरीके की रेसिपी। वैसे तो सर्दियों में मेथी बहुत आसानी से मिल जाती है और बहुत अच्छी इसकी सब्ज़ी बनती है और मेथी बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है, गुणकारी भी होती है। जैसा कि हम लोग इसको सब्ज़ी में भी यूज करते हैं और इस समय तो सर्दियों के सीज़न में मेथी के पत्तों के अगर हम रेसिपी बनाएँ जो कि बहुत अच्छी बनती है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसके लिए हमने मेथी लिया है और मेथी की सबसे पहले पत्तों को अलग कर लेंगे और उसके बाद हम इसको धुल के तैयार करेंगे। तो इस तरीके से सारे पत्तों को जड़ से अलग कर लेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम। और सारे इसी तरह से करना है। हमने एक गड्डी ली है मेथी और बहुत हरी भरी मेथी है। तो ये देखिए इस तरीके से डंठल और इसे अलग कर देंगे। और फिर इसके बाद हम दिखाते हैं आपको आगे हमें क्या करना है। तो इस तरीके से देखिए हमने मेथी को पहले अच्छे तरीके से छोटे-छोटे उसके जो पत्ते थे सब निकाल लिए हैं। निकालने के बाद इसको धुले थे, धुलने के बाद इसको हमने बारीक-बारीक काट लिया है। इतना करना है। करने के बाद इसे एक छलनी वाली किसी डलिया में रखना है जिससे इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है ये निकल जाए। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि किस जिस भी डलिया में आपको रखना है इसमें बिल्कुल पानी ना रहने पाए। अब इसके बाद क्या करना है, हमें एक कढ़ाई लेना है, कढ़ाई को गर्म करना है, उसमें थोड़ा सा घी डाला है हमने, आप तेल भी डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे सफ़ेद वाली जो तिल होती है, ये देखिए इस तरीके से तिल का तड़का लगाएंगे और लगाने के बाद इसमें हम पत्तों को डाल देंगे। पत्तों को डालेंगे और गैस की आंच बहुत कम रखेंगे, थोड़ा सा हल्का इसको भूनेंगे। इससे क्या होगा, जो पत्तों में थोड़ा सा हाँ, बहुत पत्ते कसैले होते हैं जो बच्चे नहीं खा पाते हैं, और इस तरीके से इस रेसिपी को आप बनाएंगे तो बहुत अच्छी बनेगी। देखिए हल्के हल्के पत्ते हमारे सिकुड़ गए हैं और कलर भी बहुत अच्छा है। और जब हमने इसमें तड़का जो लगाया था वो तिल का लगाया था, तो ये और सर्दियों में तिल बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो ये देखिए इस तरीके से कितना अच्छा ये हल्का हल्का पका हुआ है, ना बहुत ज़्यादा पका है ना बहुत ज़्यादा कच्चा है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है कि हमें लेना है आटा। आटा नॉर्मल आटा जो आप घर में रोटी पराठा जो भी बनाते हैं, क्योंकि पराठे बना रहे हैं तो बनाने के लिए हमने आटा जो लिया है फ्रेंड्स, आटे को कभी भी आप चालें नहीं। आप एक बार इसको गेहूं को अच्छी तरीके से छान लें, अच्छी तरीके से देख लें, क्योंकि जो चोकर युक्त आटा होता है बहुत फ़ायदेमंद होता है।
तो इस तरीके से हमने गेहूँ को, हमारा बिल्कुल साफ़ सुथरा गेहूँ का अगर आटा होगा तो आपका ये चोकर युक्त जो रोटी बनाएँगे, पराठा बनाएँगे, बहुत अच्छा रहेगा। तो ये देखिए इस तरीके से नॉर्मल आटा जितना आपके घर में लगता है हमने ले लिया है। और लेने के बाद इसमें जो मेथी हमने इस तरीके से पकाई थी, इस मेथी को डाल देंगे। अभी थोड़ा सा गर्म है और ठंडा होने पे इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से डाले हैं। काफ़ी लोग कच्चा मेथी भी डालते हैं, लेकिन अगर आप इस प्रोसेस से डाल के पराठा बनाएँगे, और अभी इसका हम सीक्रेट बताते हैं कि इसमें हम ऐसी क्या चीज़ डालेंगे। और इसमें एक चम्मच हमने थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दिया है। और हल्दी नमक डालने के बाद फ्रेंड्स एक चौथाई चम्मच हमने लिया था अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हाथों में क्रश कर लेंगे। जब भी अजवाइन डालें तो थोड़ा सा हाथों से उसे क्रश ज़रूर कर लें। और आधा चम्मच हमने लिया था सौंफ। सौंफ को भी हाथों से क्रश कर लें और फिर इसको इस तरीके से डालें। अब इसमें फ्रेंड्स हमने डाला है तीन चम्मच के लगभग बेसन। बेसन जो चने का होता है, और इस बेसन को डालेंगे तो ये आपका जो पराठा बनेगा बहुत अलग तरीके का बनेगा। और अब इसमें जो इसमें सबसे ख़ास चीज़ है, अभी हम दिखा रहे हैं कि इसमें हम क्या डालेंगे। आप वीडियो को ध्यान से देखें, मिस ना करें। और एक टुकड़ा अदरक, उसे भी इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे, बिल्कुल छोटे-छोटे। और मिर्च भी ग्रेट कर लेंगे। अगर आप इनको मिक्सी में करते हैं तो कम मात्रा रहती है, नहीं हो पाती है, तो हम इस तरीके से ग्रेटर से कर लेते हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे लहसुन। लहसुन का जो फ्लेवर होगा वो भी बहुत गजब का टेस्ट आता है फ्रेंड्स। अगर आप एक बार इस तरह से लहसुन डालेंगे, हमने तीन से चार कली लहसुन लिया है और ले के इसको इसमें डालेंगे और लहसुन का जो टेस्ट आएगा जब आप पराठा बनाएंगे बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए इस तरह से अदरक, लहसुन, मिर्च डाल दिया था। और डालने के बाद थोड़ा सा लाल मिर्च देगी पाउडर डालेंगे, इसको थोड़ा सा हल्का तीखा चटपटा और स्वादिष्ट बनाने के लिए। और खूब सारा थोड़ा सा धनिया पत्ता, धनिया पत्ता बहुत अच्छा लगता है इसके साथ, क्योंकि मेथी तो हमने डाला ही है, थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे। अब जब मेन सीक्रेट है इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स दूध की जो मलाई होती है। मलाई डालने का रीज़न ये है, इससे हमारे पराठे इतने सॉफ्ट बनेंगे और बहुत अच्छा इसका टेस्ट रहेगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमने मलाई डाला है, लगभग चार चम्मच हमने दूध की जो मोटी मलाई आती है, वो घर में जो दूध आता है उसी दूध की मलाई डालेंगे। और इसको इस तरीके से पानी नहीं डालना है, पहले इस तरह से खूब इसको मिलाना है, क्योंकि हमने मलाई डाला था। और एक बार फ्रेंड्स हमारे कहने से आप ये मलाई और इस तरीके से मेथी करके आप बनाइए इसके पराठे, फिर सच में फ्रेंड्स इसकी जो अभी हम चटनी बनाएंगे गजब टेस्ट आता है उसका, इतना स्वादिष्ट लगता है कि आप एक बार बनाएँगे, जो खाएगा वो बता नहीं पाएगा कि आपने इसे कैसे बनाया था, कैसे ये इतना टेस्टी बना। खाना तो सभी बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी हम कुछ चीज़ें खाते हैं तो सच में उसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है और ये समझ में नहीं आता कि ये चीज़ें कैसे घर में लोग बनाते हैं, क्यों लोग ढाबा में, होटल में खाने जाते हैं भाग भाग के। यही सब सीक्रेट है जो हमें नहीं पता रहती है। तो ये देखिए इस तरीके से पहले हमने कुछ भी पानी नहीं डाला है और इसको खूब मसल मसल के मिलाएंगे, जिससे जो मलाई डली है, जो भी चीज़ें इसमें डली हैं, सब एक साथ हो जाएं। और इस तरीके से आप मेथी डालेंगे तो उससे क्या होगा कि ये जो मेथी का ये पराठा बनेगा, ये जो अलग-अलग मेथी कच्ची-कच्ची लगती है और थोड़ा सा कसैला भी लगता है, वो नहीं लगेगा और इसका टेस्ट थोड़ा सा अलग लगेगा, क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा हाँ, तिल भी डाला है। कुछ चीज़ें ऐसी डली हैं जो इसका टेस्ट बिल्कुल अलग देंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। कभी भी आटे में आप एक साथ पानी ना डालें, क्योंकि अगर आप एक साथ पानी डालते हैं उससे आटा आपका गूँथ, गूँथने में गीला हो जाता है। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और खूब मसल मसल के जब भी आटा तैयार करें किसी बड़े बर्तन में तैयार करें, बहुत छोटे बर्तन में ना करें। ये देखिए इस तरीके से आटे को हमने गूँथ के चार उंगलियां लगा के रख दिया है। इसका भी कारण है, पहले भी लोग आटा गूँथते थे तो इस तरीके से चार उंगली उसमें टच करके लगा देते थे और इसके ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा देंगे। उसका भी कारण अभी हम आपको बताएंगे क्यों हम ऐसा करते हैं। तो अब फ्रेंड्स एक हमने तवा रखा है, ये मिट्टी का तवा है और इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। इसके लिए हम चटनी तैयार करेंगे और चटनी ये तो फ्रेंड्स एकदम गजब की चटनी बनेगी और ऐसी चटनी शायद आपने ना बनाई हो, हो सकता है कहीं खाई हो। और जीरा का तड़का लगाएंगे। लगाने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ये टमाटर, जितनी भी हमें ज़रूरत है उतना आवश्यकता अनुसार हम टमाटर डाल देंगे। गैस की आंच बहुत कम रखेंगे। उसी में हम डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद उसी में हम मिर्च डाल देंगे अपने स्वादानुसार। वैसे तो नॉर्मली आप टमाटर की चटनी खाते हैं, लेकिन आप इस चटनी को जब बनाएंगे ना तो सच में बहुत अलग टेस्ट आएगा। और एक इंच अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच कली लहसुन, सबको हम इस तरह से तवे में डाल के रख देंगे। हमने लकड़ी मिट्टी सॉरी मिट्टी का तवा है और काला नमक और अपने स्वादानुसार सादा नमक डाल देंगे। और जो सबसे इसमें ज़रूरी है, थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। टमाटर की चटनी तो आप हमेशा बनाते हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं आता। और इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे पुदीने की पत्तियाँ और इसके बाद इसे हम ढक देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम में ढक देना है। और फिर इसके बाद इसको देखेंगे कि कैसे इसको तैयार करेंगे। तो दो से तीन मिनट बाद देखिए थोड़े से जो टमाटर हैं हल्के हल्के पक चुके हैं और इस तरह से इसको चला देंगे। और इस तरीके से अगर आप एक बार टमाटर की चटनी ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही गजब टेस्ट रहता है इसका, बहुत टेस्टी बनती है।
आप देखिए इस कंडीशन में टमाटर हमारे काफ़ी पक गए हैं। आप तवे में बना सकते हैं, आप इसको लोहे में बना सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैसर से मैश कर देंगे। हमारे पास मैसर था, नहीं है तो आप निकाल के मिक्सी में चॉप कर सकते हैं, चॉपर में कर सकते हैं, जैसा भी कर सके इसको बारीक करना है, पीसना है। इतनी अच्छी इसकी सुगंध आ रही चटनी की और ये चटनी बिल्कुल अलग टेस्ट देगी। वैसे नॉर्मली हम चटनी बनाते हैं तो वो टेस्ट नहीं रहता। एक बार आप इस पराठे के साथ ये चटनी बनाएँ। और आटे को हमने लगभग आधे घंटे तक रखा था और रखने के बाद इसको एक बार फिर से गूँथेंगे। और उंगलियों लगाने का जो कारण था, उंगलियाँ लगा के रखते थे, क्योंकि जो कहते हैं पिंड के लिए आटा तैयार किया जाता था, एक तरह से वो अच्छा नहीं माना जाता था कि ये पिंड जैसे जो रखते थे, जैसे पिंडा वगैरह में यूज होता था आटा, इस वजह से आटे में जो उंगली लगाने का रीज़न था फ्रेंड्स वही था। और ये देखिए आधे घंटे हो गए, आटे मसाले सब हमारे अच्छे से सेट हो गए। अब छोटी-छोटी लोइयाँ लेके इसको हल्का सा, बहुत पतला नहीं, थोड़ा सा तीखी हमने बेला है। और बेलने के बाद तवा गरम करेंगे और उसमें डाल देंगे। हम घी से बना रहे हैं और आप इसको तेल से भी बना सकते हैं। इसी तरीके से बाकी के जो पराठे हैं उन्हें भी बेलेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी मसाले डले हुए हैं, मिर्च है, लहसुन है, काफ़ी चीज़ें हैं, इस वजह से पराठे बिल्कुल गोल नहीं हो पाते हैं। जब आप भी बनाएंगे फ्रेंड्स तो आपको इस बात का पता चलेगा कि पराठे बिल्कुल गोल क्यों नहीं हो पाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से घी लगा देंगे। जब भी पराठे को सेंकें बहुत तेज़ आंच में न सेंकें और बहुत ही क्रिस्पी और करारे पराठे बनेंगे ये। और इसको अगर हम इस टमाटर की चटनी के साथ खाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और इस तरीके से आप घर में बना सकते हैं और अपने बच्चों के लिए, परिवार के लिए थोड़ा सा टाइम दे के खाना बनाइए। और अगर हम घर में हैं तो कम से कम सेहत का ध्यान में रखते हुए खाना बना सकते हैं। तो देखिए पराठे कितने अच्छे बने, कितने लजीज पराठे बने हैं, देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। तो आप भी इस तरीके से पराठे बनाइए। बाकी पराठे भी हम इसी तरीके से बिल्कुल सेंक के तैयार कर लेंगे। बस ध्यान यही देना है कि छोटी-छोटी चीज़ें हम जो गलती करते हैं बनाते समय, पराठों को चारों तरफ से दबा दबा के सेंकना है, जैसे ही अच्छी तरीके से सेंक जाए। आकार आप कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, अपने मन मुताबिक। ये पराठा भी सेंक गया, कितना अच्छा कलर है, कितना ये स्वादिष्ट बना है। आप जब चटनी के साथ खाएंगे तो बाकी पराठों को हम इसी तरह से सेंक के तैयार कर लिए हैं। तो अगर हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो आप एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो नए हैं, पुराने जिन्होंने किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरीके से पराठे को हम अचार के साथ और वो चटनी के साथ, हल्की मीठी तीखी चटपटी चटनी जब आप बनाएंगे तो सच में बहुत टेस्टी बनेगी।
आप भी खाइए अपने घर में, बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। और हमारा वीडियो जिन्होंने बिल्कुल अंत तक देखा, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। जब भी वीडियो देखें, वीडियो को ध्यान से देखें, साथ ही बातों को सुनें, क्योंकि आप बहुत जल्दबाजी में बनाते हैं और सुनते नहीं तो रेसिपी अच्छी नहीं बन पाती। तो बने रहिए, देखते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नई रेसिपी के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए आप सबका बहुत।